चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा, मेरे इस चैनल VISHNU A.T.P में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी के प्यार से मैंने आज चैनल पे सत्तावन हज़ार सब्सक्राइबर पार कर लिए हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलते हैं आज के इस टॉपिक पर। आज का टॉपिक है कि हम बच्चों को लिखना कैसे सिखाएं या फिर बच्चों के अक्षर हम कैसे सुधारें। तो इसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बना चुका है, आप चाहे तो लिंक पे देख सकते हैं। लेकिन कई लोगों का ये कहना है, बहुत सा कमेंट आया है कि उस पर बहुत समय लग रहा है और ट्रिक तो बहुत अच्छा है, लेकिन हमें कुछ और आसान ट्रिक दीजिए, क्योंकि हम कामकाजी महिलाएँ हैं या फिर जो पालक हैं, पिताजी हैं, वो बोलते हैं कि हम काम करते हैं, बहुत सा हमारे पास समय नहीं हो पाता। तो कुछ ऐसे ट्रिक बताइए कि हम बहुत ही कम समय में बच्चों को अच्छे से लिखना सिखा सकें। तो मैंने आप लोगों के लिए एक ट्रिक ढूंढा है। मैं ये सब इसलिए जानता हूँ क्योंकि मैं एक प्राइमरी स्कूल का टीचर हूँ और बहुत सारे अनेक अनेक प्रकार के बच्चों से मेरा सामना होता ही रहता है, क्योंकि कई बच्चे ऐसे हैं जो बहुत शांत स्वभाव के होते हैं, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत ज़िद्दी स्वभाव के होते हैं, कई बच्चे होते हैं जो बहुत लड़ाकू गुस्सैल स्वभाव के होते हैं। तो हम शिक्षक हैं और हमें सबको हैंडल करना पड़ता है। तो आपके यहाँ भी इन सभी में किसी न किसी प्रकार के बच्चे तो होंगे ही, हो सकता है वो शांत हो, हो सकता है गुस्सैल हो। तो सभी के लिए मैंने कुछ ना कुछ वीडियो बना कर रखा है, तो आप ज़रूर मेरे चैनल में आइए और वीडियो को देखिए और वहाँ पर आपको आपका जो भी परेशानी है उसकी समाधान आपको अवश्य ही मिलेगा। तो आज का जो वीडियो है कि बच्चों को हम कैसे समझाएं, कैसे लिखाएं, लिखने का सही तरीका क्या है या उसके अक्षर कैसे सुधारें, तो इसके लिए मैंने एक बहुत ही अच्छा समाधान ढूंढ निकाला है और मैं बच्चों से ऐसे ही कराता हूँ। मेरी भी एक छोटी सी बच्ची है चार साल की और उसे मैं घर में ही प्रैक्टिस कराता हूँ, मैं ट्यूशन वगैरह नहीं भेजता। और यदि आप भेजते हैं तो अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन यदि आप चाहते हैं या आपका बजट नहीं है या आप चाहते हैं कि बच्चों को आप घर में ही अच्छे से पढ़ा सकें, तो मैं आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आप बच्चों को बहुत ही कम समय में और अच्छे अक्षरों में लिखना सिखा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक सिंगल लाइन की कॉपी, जो कि आपके बच्चों के पास ज़रूर होगी, नहीं होगी तो आप खरीद सकते हैं। उसके बाद इंग्लिश के लिए हम प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर खरीदेंगे चार लाइनों की कॉपी, जो भी आसानी से आपको मिल जाएगी। उसके बाद हम गणित के लिए आते हैं। गणित के अक्षर के सुधारने के, लिखने के लिए यहाँ पर आएगी एक डिब्बे वाली कॉपी, ये भी आपको मिल जाती है, जो मैथ्स की कॉपी कहते हैं। और मैं आपको कुछ नया बताने वाला हूँ, आप ये वीडियो को स्किप ना करें, ये सोचें कि ये तो हम पहले करते हैं, ऐसी बात नहीं है। कुछ आपको नया बताने वाला हूँ, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, एक बार आप देख लीजिए। आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आप एक पेंसिल लेंगे और एक सिंगल लाइन की कॉपी, ये हिंदी विषय के लिए है, आपको मैं हिंदी के लिए बताने जा रहा हूँ कि बच्चों को हिंदी में अक्षर सुधारना है। अगर आपको उनके हिंदी के अक्षर सुधारना है और उनके अक्षर अच्छा बनाना है, उन्हें लिखना सिखाना है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा ट्रिक है, क्योंकि आप लोगों के पास समय नहीं होता तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने ये चीज़ बनाया है। और आप देखेंगे, आप वीडियो देखेंगे, आपको समझ आते जाएगा। तो सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, एक पेंसिल लेनी है और यहाँ पर मैं आपको डार्क लिख के दिखा रहा हूँ, लेकिन आप कोशिश करेंगे कि हल्के हल्के हाथों से लिखेंगे। और आप जैसे कि यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ अनार का आ, है ना, आ और आ, इस प्रकार से आपको लिखना है। यदि आपको लगता है कि आपका अक्षर अच्छा नहीं है तो आप किसी और से लिखा सकते हैं, और यदि ये भी नहीं हो सकता तो ऐसे ही आपको बुक में यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर आप ऐसे लिख लीजिए पहले, सबसे पहले देखिए ओ और ऋषि का री, इस प्रकार से आप लिख लेंगे। देखिए, और आप पूरे पेज में इस प्रकार से लिख लेंगे। एक पेज में, पूरे पेज में आप चाहे तो अ आ पूरा लिख सकते हैं, आ आ पूरा लिख सकते हैं, चाहे तो इस प्रकार से। ये आपको एग्जाम्पल के लिए टाइम ना लेते हुए आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि आपको इस टाइप का लिख के पूरे पेज में यही यही आपको लिखना है, सिर्फ एक पेज में, क्योंकि आप लोगों के पास समय नहीं है तो एक दिन बस आप समय दीजिए और इस प्रकार से लिख लेंगे। और ये अलग अलग पेज पे रहेगा। और इसके बाद आपको कराना है इसका फ़ोटोकॉपी। और यदि आपको फ़ोटोकॉपी कराना महंगा पड़ता है तो आप पॉम्पलेट भी निकलवा सकते हैं प्रिंटिंग वाले के पास से, जो कि बहुत ही सस्ता पड़ता है, सौ रुपये में दो सौ तीन सौ पेज तो निकाल ही देते हैं। उसके बाद कुछ नहीं, आपको बच्चों को रोज़ एक पेज दे देना है और बच्चों को इसके ऊपर आप इस प्रकार से देखिए, रोज़ रोज़ बच्चों को आप एक पेज दे देंगे, बच्चे इसके ऊपर इस प्रकार से पेन चलाते जाएंगे या फिर पेंसिल का यूज़ करवाएंगे। पहले दिन दूसरे दिन तो आप उनके साथ बैठिए, थोड़ा सा समय आपको देना पड़ेगा। इसी प्रकार से आप इंग्लिश में देखिए, आपको थोड़ा सा समय देना है और बच्चों को हाथ पकड़ा के पहले दिन लिखवा लीजिए। उसके बाद बच्चों की आदत हो जाएगी लिखने की और धीरे धीरे उनका हाथ इस प्रकार से सेट हो जाएगा और जिस प्रकार के अक्षर यहाँ पे लिखे होंगे उनके हाथ भी वैसे चलते जाएंगे और वैसे ही उनका अक्षर भी हो जाएगा। तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप भी सुंदर अक्षरों में लिखें या फिर साफ़ सुथरे अक्षरों में लिखें। यदि आपका अक्षर अच्छा नहीं है तो आप किसी और से लिखवा सकते हैं, या फिर जैसे मैंने कहा कि ये ऐसे पेज मिलते भी हैं, या फिर कॉपी बुक से आप किसी के फ़ोटोकॉपी करवा सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने आपको जो तरीका बताया है, पहले दिन आप ए लिख लीजिए, पूरे दूसरे दिन बी लिख लीजिए। इस प्रकार से आप अनेक प्रकार की फ़ोटोकॉपी करवा सकते हैं या फिर पॉम्पलेट निकलवा सकते हैं। उसके बाद आप चाहे तो ए टू जेड एक पेज में पूरा लिख लीजिए और उसका फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए, दस कॉपी बीस कॉपी, आपको जैसे सहूलियत जमे, जो आपको उचित लगे। उसके बाद यदि आपका प्रैक्टिस हो जाता है बच्चों का ए बी सी डी वाला, उसके बाद आप यहाँ पर बच्चों को ये अल्फ़ाबेट जो है, छोटे अल्फ़ाबेट्स हो गए ए बी सी डी के, उसके बाद आप चाहे तो वहाँ पे सेंटेंस भी लिखा सकते हैं, यहाँ पे वर्ड भी लिखा सकते हैं, जो आपको लगता है उचित आप लिख लिख लीजिए, अपने हिसाब से नए नए वर्ड लिख सकते हैं। और उसके बाद बच्चों को दे दीजिए और रोज़ उन्हें कहिए आप उसके ऊपर लिखते जाएं। इसी प्रकार से सेम गणित का है और आप तो समझ गए होंगे आपको करना क्या है। देखिए इस प्रकार से आप वन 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 पूरे एक लाइन पे तो आप वन वन लिखा दीजिए बॉक्स पे, और इसी प्रकार से two three four five six पूरा टेन तक के लिख लीजिए। और इसके आगे भी आप लिखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल आपको बता दूँ तरीका क्या करना है। आपको मैं शॉर्ट में समझा रहा हूँ, आपके पास समय नहीं होता, इसके नाम से मैं आपको बता रहा हूँ कि आप बस ये फ़ोटोकॉपी करवा लेंगे और बच्चों को एक दिन बस आप समय दीजिए। उसके बाद आप बच्चों को एक एक पेज रोज़ आपको जितने भी समय लगता है सुबह शाम देना हो तो एक पेज दे दीजिए और वहीं टास्क के रूप में दीजिए कि आप देखते हैं कितने समय आप इससे कंप्लीट कर सकते हो और बच्चे को दे दीजिए। और इसका बच्चे इस प्रकार से इसके ऊपर पेन चलाते रहेंगे। मैंने यहाँ पे डार्क लिखा हुआ है, आप कोशिश करेंगे कि पेंसिल से हल्के में लिखे ताकि जब उसके ऊपर पेन चलाए बच्चे तो डार्क उन्हें अलग से दिखे। और इस प्रकार से आप बच्चों को आपको देना है। देखिए फ़ोटोकॉपी में एग्जाम्पल के लिए आपके लिए फ़ोटोकॉपी करवाया मैंने। देखिए यहाँ पे तो मैंने एक साथ लिख दिया है, लेकिन आपको कैसे करना है, एक दिन आपको एक कॉपी में एक पेज में सिर्फ ए लिखना है, एक में बी, एक में ए बी सी डी पूरा लिखना है, एक में स्मॉल। इस प्रकार से आप चार पांच पेज तैयार कर, करवा लीजिए और उसका पॉम्पलेट या फिर फोटोकॉपी आपको जो उचित लगे आप निकलवा लीजिए। एक में खाली वर्ड रहेगा, एक में सेंटेंस, जो भी आपको करना है आपके हिसाब से, जो आपको सिखाना है बच्चों को, आपको जिस प्रकार से आप लिखवा के इस प्रकार से फोटोकॉपी करवा लीजिए। यदि आप तीन लाइन में नहीं करवाना चाहते हैं तो आप एक लाइन में ही बच्चों को लिखवा लीजिए। उसके बाद आप बच्चों को इस प्रकार से पेंसिल में उसके ऊपर लिखने के लिए कहिए। इससे होगा क्या, बच्चों के हाथ इस पर जम जाएंगे रोज़ रोज़ लिखते लिखते और बच्चों का अक्षर ऐसे ही बनने लगेंगे। तो कोशिश आपको यही करनी है कि जो आप लिख के दे वो जो अक्षर है अच्छे हों, ताकि बच्चों के अक्षर अच्छे बन सके, और नहीं तो आप बुक से भी ले सकते हैं। देखिए इस प्रकार से बच्चों को लिखने देंगे और यही प्रोसेस आपको जो भी विषय में आपको करना है। देखिए यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ हूँ मैं अ आ आ ई ई। यहाँ पर आप एक दिन चाहे तो पूरा अ दे सकते हैं एक पेज में, और पूरे पेज में अ लिख लीजिए। दूसरे दिन आप आ लिख लीजिए। इस प्रकार से आप एक एक करके लिखवा सकते हैं, चाहे तो अ से लेके ज्ञ तक आप एक साथ पेज में लिख सकते हैं। आपको जैसे लगता है किस प्रकार से प्रैक्टिस करवानी है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर वाक्य हैं, शब्द हैं और अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर आप जो भी आपको लिखना हो लिख सकते हैं। इसी प्रकार से गणित के लिए यहाँ पर मैंने डार्क में लिखा हुआ, आप हल्की पेंसिल का उपयोग करेंगे ताकि बच्चे उसके ऊपर जब पेन चलाए या पेंसिल चलाए तो उन्हें आसानी से दिख जाए। बस आपको यही करना है, ये सबसे अच्छा उपाय है। और मैं बच्चों से यही करवाता हूँ। हमारे यहाँ जो गुड़िया है मेरी बेबी, उससे भी ऐसी करवाता हूँ। इससे उसके जो अक्षर हैं सुधरे हैं और उसकी बार-बार ऐसे प्रैक्टिस होती रहती है। तो उसके बाद में जब उसे यहाँ पर लाइन नहीं देता हूँ, उसे बोलता हूँ अपने आप लिखिए, तो भी उसके अक्षर ऐसे ही बनते हैं क्योंकि उसका हाथ जम चुका है। इसी प्रकार से जो आपके बच्चे हैं उनका हाथ भी ऐसे ही जम चुका होगा। और जब आप उनको कोरे पेज पे लिखने देंगे तो हो सकता है शुरू में परेशानी हो कि वहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, कैसे लिखूँ, लेकिन बड़ी बात नहीं है, थोड़े दिन में आप उनकी आदत पड़ जाएगी और वो जब लिखना शुरू करेंगे तो उनका हाथ वैसा ही चलेगा और अक्षर भी ऐसे ही सुंदर बनने लगेंगे। तो ये ट्रिक रही और ये बताएंगे आप ट्रिक कैसे लगी। यदि आपको फ़ायदा हो तो आप ज़रूर बताएं, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करें कि आपको कैसे लगी और इसमें क्या सुधार हो सकता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।